असलाम लोगे सूरेंट्स इस इस इबराहीम तो यह कंपनी एडिशा करवानी थी तो में लेकर जाना था आटिकल भी लेकर जाना था में में अगा कॉंसेप्चिल फ्रीम वर क्या था वह पढ़ लिया आज की क्लास हमने देखने किस में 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 के content किया होते हैं सही है और इंशालाह आज ही क्लास से हमारे मजीद sections link होते रहेंगे इस तरह हमने एक definition पर लेक्रफिक कंपनी की form and registered तो form से हमने mode of forming of company पढ़ा रेडिस्टर से हमने company registered कैसे होती है वह पढ़ा आज की तारीख में हम इंशाला पढ़ने रहे है Memorandum के content देखे है हमारा जो law है वो कहता कि है वो कहता है यार देखे आप Memorandum को तीन चीज़ों में पार्फिक्रेट करते हैं सही है Memorandum of a company limited by shares पहला यह कर ले है Memorandum of a company limited by guarantee दुसरा यह कर ले है और Memorandum of a limited company सबसे पहला तो हम यह तीन headings डाल देते हैं और एक चौतेस head पर हम डाल दें description के सही है अगर Memorandum of a company limited by shares हो तो इनकी description क्या होगी प्यारे बच्चों Memorandum याद आ रहा है बाहर वालों को चीज़े बता रही है तो law आपसे कहता है कि इन पांच चीज़ों का खयार रखे है Memorandum के अंदर ये पांच content होने चाहिए पहला name दूसरा province जहां पर आपका registered office situate होने जा रहा है तीसरा principle line of business चौथा अगर कोई undertaking दी है आपने तो और पांच वा amount of share capital बाहर वालों को पता होना चाहिए कि आपने कितना पैसा लगाए है सुनिएगा मेरी बात को again पांच content यह होने चाहिए पहले चीज़ अगर आप Memorandum of a company limited by shares है तो नाम से लिए बच्छो नाम के दो पहलू है पहला पहलू आपका नाम क्या होगा सही लैट से IQ School of Finance एक नाम है मेरा ठीक है लेकिन एक और चीज़ बाहर वालों के लिए matter क्या करती है बाहर वालों के limited है के unlimited है के guarantee है यह जो दूसरा पहलू है Memorandum इससे deal करता है प्यारे बचो क्या कि अगर आप एक public limited company है तो आपके नाम के साथ limited आना चाहिए अगर IQ School of Finance एक public limited company है तो IQ School of Finance limited यह दूसरे पहलों की बात कर रहा है इसा ही आपके word में limited का word आना चाहिए अगर आप एक private limited company है त आपके नाम के साथ private bracket में लिखा आना चाहिए private limited और limited का word IQ School of Finance bracket private limited यह ताके पता चले कि यह private company है इसी तरीके सागर आप एक single member company जो के private company की एक subtype होती है तो आपके नाम के साथ आना चाहिए SMC-Private Limited चाहिए अगर एक for example IQ School of Finance में एक ही बंदिन अगर IQ School of Finance बना है तो तो IQ School of Finance SMC private limited यह आना चाहिए अच्छा नाम के section को देखते हैं अगर आप memorandum of company limited by guarantee है तो कैसे पता चलेगा बाहर वालों को आपके नाम से कि आप एक guaranteed वाली company है तो आपके नाम के साथ guarantee का word आना चाहिए आपके नाम के साथ guarantee limited का word आना चाहिए प्यारे बच्चों इसी तरीके से अगर आप for example unlimited company है तो कैसे पता चलेगा बाहर वालों के unlimited company है तो आपके नाम के साथ unlimited का word आना चाहिए जो नेम का दूसरा पहलो है आज का lecture उसको cover कर रहा है जो पहला है पहलो है कि नाम क्या होना चाहिए बलावल मरियम के यह नाम हो सकते है यह अलग पहलो है इसको पर हमा जगा सेम चीज़ है जाहे वह limited by shares हो, limited by guarantee हो, unlimited company हो तीन हो जगा पर सेम है कि प्रोविल्स बता दे जहां पर आपका redistered office होगा सर असल मैं जगा क्यों नहीं बता रहे है, सर कैसी बात कर रहे है अभी तो company बनी नहीं है, company बनाने के लिए memorandum लेके गया हो और जब memorandum लेके गया हो तो company अभी तो बनाई नहीं है, जब company बनेगी तो redistered office बनेगा, तो सर मैं कैसे बता दूँ, तो ठीक है चले प्रोविल business प्यारे बच्चों बड़ा important है, वो जो company बनी थी, Salomine & Company, तो Salomine का business क्या था, यह memorandum में लिखा होना चाहिए, ताकि वो company वो ही business कर सके, उसके लावा और कोई business ना कर सको, इसकी logic क्या है मैं इंशालना तो इधर में explain करूंगा आपको, लेकिन बड़ा important है कि आपका तीस principle line of business ही नहीं था, तो यह पता होना चाहिए, अगर कलको आप creditors से भी deal कर रहे हैं, तो creditors को पता होना चाहिए, कि हाँ यार वाकरी में इसका business leather का है, तो मैं इसको leather supply कर दूँ, सही है, अच्छा, तो तीसी चीज़ प्रिंस प्रिंस तीन हो जगा आपको पताने की जरूरत ह है, तो liability of the member is limited, सही ही लिखावा होगा आपकी memorandum में, अगर आप memorandum of a company limited by guarantee है, अगर memorandum of company limited by guarantee है, तो same चीज़ आ है कि जी, liability of the member limited है, लेकिन and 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 such amount as may be required not exceeding a specific amount that each member undertakes to contribute to the asset of the company in the events of its being wound up, अगर कल को company wind up हो गई, तो मैं guarantee देता हूँ कि मैं देर लाग, दो लाग, धाई लाग, चार लाग, पांच लाग, इससे जादा नहीं, इतने रुपे आपको दूँगा, जो मैं agree कर रहा हूँ आज बाट के, और तिसरी चीज़, memorandum of unlimited company, और यहाँ पे categorically memorandum में लिखावा है, जैसे सारे members ने sign किया है, उनके hairs ने भी sign किया हूँ है, उनके legal success ने भी sign किया हूँ है, सबने sign किया हूँ है, सबसे important चीज़ हमारे पास memorandum content यह आएगा, आखरी चीज, amount of share, और मैं बड़ी जबदास बाग करता हूँ, memorandum is the agreement with outsiders है, यह कल को bank ने, अगर for example, कल को अग बड़ा चला आजाओ, unlimited liability तुमारी फॉरण से पैसे table पे रखो, सही है, यह फर्क है between memorandum, article मेरा internal matter है, between shareholder and among shareholder, between company and a shareholder, memorandum external parties के लिए, और आखरी चीज, amount of share capital, अगर तो है, अगर तो है, अगर आप एक company में share capital बना रहे है, तो जी memorandum में पता होना चाहिए, क्यों, ताक आपका अपना पैसा कितना लगाव है, share capital, amount of share capital, तो यह प्यारे बच्चों, हमारे पास, जो है, यह हमारे पास memorandum है, different companies के, depend करता है, आप limited by shares हो, limited by guarantee हो, unlimited हो, अगर आप या तो public होगे या private होगे, सही तो public और private के लिए, अगर प्राइवेट के लिए, अगर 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 unlimited लिखेगा, अगर आप private guarantee company है, सही, आप एक private company है, लेकिन आप कहते हैं कि जी, मैं guarantee भी दे रहा हूँ, तो फिर आपके award के साथ guarantee limited भी आना चाहिए, प्यारे बच्चों, किया यहां तक बास समझ आती है, यह हमारे पास memorandum का content है, अगली सबसे important चीज हमारे पास, यह है कि जी, memorandum के content को आप किस तरी के से लिखे ना है, किस तरी के से present करना है, इंशानला, next class हो पढ़ते हैं, thank you so much